हेलो फ्रेंड जया मातदी फ्रेंड आज देखे हम बेबी के लिए कैप बनाएंगे बहुत ही सुन्दर इसको हम तीन से पांच चे साल के बच्चे को अराम से आजाएगे तो इस पे मैंने सिंगल धागे से फंदे डालें तो मैं आपको दिखा देती हूं कैसे डालने हम दोनों साइड से हमने सिंगल धागा लेना है इस साइड भी और इस साइड और इस तरीके से हमने फंदे डालने हैं इसमें तो इस तरीके से आप इसमें फंदे डालेजिए सिंगल और फिर इसमें सीधी उल्टी सीधी उल्टी है मैंने 10 लाइयां बना दियें एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस अब ग्यार्मी स्लाई पे हम डिजाइन बनाएंगे इसमें फ्रेंड मैंने 86 फंदे डाले हैं पांच-पांच के मल्टिपल से फंदे और दो फंदे हमने एक्स्ट्रा डाले हैं अब हम यहाँ पे डिजाइन बनाएंगे तो देखिए कैसे डिजाइन अड्जेस्ट करेंगे वह मैं आपको पता रही हूँ पहला फंदा हम स्लिप करेंगे और अगला फंदा हम एक सीधा बनाएंगे अब देखिए एक जाली बनाई और एक फंदा ऐसे पल्टा फिर एक इस साइड से पल्टा दो का एक इस साइड से कर दिया फिर जाली बनाई इस एक फंदे पर हमने दोनों साइड जाली बनानी है जो मैंने स्वाटर पे डिजाइन बनाया है वही मैं इस कैप में भी बना रही हूँ फिर देखे दो का एक करा फिर इस साइड से भी दो का एक करा फिर जाली बनाई जालियों से हमारे फंदे बढ़ेंगे और जो दो का एक करेंगे तो फंदे घटेंगे तो पूरी स्लाई में हमने ऐसे ही बना देना है पहले देखे दो का एक करा फिर इस साइड से दो का एक करा फिर जाली बनाई एक फंदा सीधा बनाया फिर जाली बनाई तो लास्ट तक हम सभी फंदों को ऐसे ही बना देंगे फिर मैं लास्ट में दिखाती हूँ आपको अब यह देखे फ्रेंड लास्ट में पहुंच गे जाली बना दी इस फंदे को ऐसे पलटेंगे दो का एक कर दिया अब इस साइड से भी दो का एक करेंगे और यहाँ पे जाली बनाते हूए लास्ट का फंदा बना देंगे अब इसके बाद तीन स्लाइएं हम सीधी उल्टी स अगली सीधी उसके बाद फिर उल्टी और फिर यही डिजाइन हम चौती स्लाइए पर यही डिजाइन बनाएंगे तो ऐसे ही चार-चार स्लाइएं पर हमें डिजाइन बनाते जाएंगे और अपनी लैंथिस के कंप्लेट करेंगे तोपी की वह मैं आपको बाद में दिखाते हूं मैंने कितने डिजाइन इसमें बनाए हैं बस से वाली स्लाइए उल्टी अगली सीधी फिर उल्टी फिर अगली जो आईगी सीधी स्लाइए उस पर हमने यही डिजाइन बनाना है दुबारा से ऐसे ही जो हमने पहले स्लाइए बनाई है तो मैं यह लैंधिस के कंप्लेट कर लेते हूं फिर दिखाते हूं अब देखिए फ्रेंड एक दो तीन चार डिजाइन इसके एक दो इसके और फिर देखिए चार इसके एक दो तीन चार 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 आठ है और नौ दस दस डिजाइन बनाने के बाद सीधी स्लाइप पे हैं अब हम फंदे डिवाइड करेंगे तो देखिए कैसे करेंगे अब हम फंदे कम करेंगे इसके तो ध्यान से देखिए देखे, आठ फंदे बनाएंगे, पहला फंद हमने स्लिप करा, अगले आठ फंदे बनाएंगे दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ अब आगे हम तीन का एक करेंगे, दो ऐसे स्लिप करें, और ये वाला बनाया और इन दो को इसके उपर से उतार देंगे, अब फिर से आठ फंदे बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ फिर से हमने तीन का एक करना है, इन दो को इसके उपर से उतार देंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, और आठ, अब फिर से तीन का एक, दो को ऐसे सिलिप करा और एक फंदा बना लिया, अब इन दो को इसके उपर से उतार देंगे, फिर से आठ फंदे बनाएंगे, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, अब इन दो को ऐसे सिलिप करा और इसको बना दिया, इन दो को इसके उपर से उतार दिया, तो तीन का एक हो जाएगा, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, फिर से इन दो को ऐसे सिलिप करा, इसको बनाया, इन दो को इसके उपर से उतार दिया, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, आठ, ऐसे सिलिप करेंगे, इसको बनाएंगे, इन दो को इसके उपर से उतार देंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, उन दो को ऐसे सिलिप करेंगे, इन दो को पर से उतार दिया, आठ, आठ, और लास्ट का एजे स्टिच, अब उल्टी स्लाई हम पूरी उल्टी बना लेंगे, अगली सीधी पे एक बार फिर दिखांगे, आपको, अब एक बार फिर से देख लिजे फ्रेंड, पहला फंदाम ने सिलिप करा, और साथ फंदे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, और एक, साथ, अब एक फंदा मारा इस साइड से घटेगा, एक इस साइड से, तो ए है जो तीन का एक करा, तो ये वला फंदा और ऐसे स्लिप करेंगे, और ए बनाएंगे, और इनको, दो को इसके उपर से उतार देंगे, तो यहाँ पे ऐसे चोट 3, 4, 5, 6, अब 6 फंदे बनाएंगे हम, इन दो को ऐसे स्लिप करेंगे, और इसको बनाएंगे, central वाँ यहां consistency सब्सक्राइब कर किकी वीजर चार 2 मेरे का सब्सक्राइब कर दो भिड़क этим है तब तक हम ऐसे फंदे कम करते जाएंगे तो इसको स्लिप करेंगे और इस फंदे को बनाएंगे और दो को इसके उपर से उतार देंगे जैसे छे फंदे बनाएंगे एक दो तो में ये सारे फंदे बंद कर लेती हूँ फिल ना बहुताती हूँ और और शिलना भी बताती हूँ कैसे हम इसको सीलेंगे कैब को तो यह मैं बना ले तिन पहले अब देखे फ्रेंड एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ फंदे बचे हैं तो बीच में मैंने देखी ऐसे तीन धारियों का डिजाइन दे दिया है जब हमारे पास बीच में चार-चार फंदे बचे जैसे हमने चार फंदे बचे बनाए फिर तीन का एक करा फिर चार फिर तीन का एक फिर चार उसके बाद तीन धारियों बना ली और फिर से हमने वही चार फंदे बीच में तीन का एक चार बीच में और ऐसे घटाते गए अब देखिए अब हमने थोड़ा सा धागा छोड़ द लेंगे कि अब सिलाई हटा देंगे और यहां पर हम इसको एक वार फिर इसके अंदर से निकाल के सिल देंगे अगर आप पुम-पुम लगाना चाते हो तो यहां पर लगा सकते हो बीच में थोड़ा से इसको लोग छोड़ के मैंने बना रखा है पर अभी पूरा कंप्लेट इस अब हमे इसको चयाल इसको शाइणे कराएं मेशनाव अब अब देखे अब बन एक साइड कंपो और इसाइड कलेंगे एक के चिउसे पूरा Komm शेयर कवरह क बीच में कर से ओंदाना के ग्र तुषनधा ने शेयर कर निकालते हुए इसको आब नेशा है tuh और इससे शीपक कि उल्टा फंदा निकारना है ऐसे सेंटर में से हमने कि इस वली उल्टी धारी पर पहुंच गे तो यहां भी उल्टी धारी का एक फंदा लेंगे इस वली उल्टी धारी का एक उल्टी धारी का इस त्रीके से मिलाते हुए इसको हम नीचे तक सिल देंगे तो यहां पर आइसे बनके आएगा जो यहां पर जो कलर मैं छोड़ रखाये थोड़ा सा इससे हम आवला सिलेंगे और फिर ये नीचे वाला पार्ट में आपको दिखाऊंगे जहां पर फिनिशिंग होनी है अच्छी तरह से हमने उसको सिलना है तो ये मैं सिल लेते हूं जब तक बस हमने ऐसे ही एक एक फंदा उल्टा उल्टा ऐसे लेते जाना है और इसको मिलाते हुए सिलते जाना है ये नहीं कि आगे पीछे सिल देना है अब ये देखे फ्रेंट जो धागा यहां पर बचा हुआ था उसी से हम इसको सिलेंगे तो इन दोनों को अच्छे से यहां पर जोइंट करेंगे देखे ये वाला पंदा ऐसे पकड़ेंगे अब जैसे हमने ओबला पार्ट सिला था उपर से नीचे वैसे इसको भी सिल देंगे सिर्फ उल्टा उल्टा फंदा लेते हुए ऐसे एक साइड से फिर इस साइड से उल्टा उल्टा लेंगे फिर इस साइड से लेंगे फिर इस साइड से लेंगे ऐसे हैं आप देख जाता है आराम से ऐसा नहीं कि बहुत मुश्किल है मुश्किल नहीं है बिलकुल इजी हैं जो भी उल्टा फंदा है उसको हम ऐसे कि अंदर से निकाल जैंगे और इसको सिलते जाएंगे यह देखिये, यहां है फर पता भी लेंक से और है कि इसको Cait कर ँचा हुआ है अब भी देखिये, अब यहां पे पहुंच गे रहें यहां भी हमें इसको अंदर के साइड को ऐसे पक्का करेंगे बाहर के साइड भी नहीं करेंगे यहां पर दो बार सुई के बरधागा गुमाया और यह पक्का हो गया अब मैं काट के दिखाते हूं फिर आपको और यह देखे फ्रेंट यह देखे यह हमारी सिलाई है पर यहां पर दिखने रही है कि हमने सिलाई कर रखिये तो इस तरीके से बहुत संदर हमारी कैप बनके कंपलीट हो जाती है यह देखिए। इस तरीके से यहां पर कि संदर लगता है अब इसके उपर हम यहां पैंप ईब इनियोन संदर लाइएगा बिक अब मेरे पास इस कलर का धागा नहीं बचा है नहीं तो मैं इस कलर का यहां पे लगाती पर मैं इसी कलर से अब लगा दूंगी तो फ्रेंड इस तरीके से आप अपने बेबे के लिए कैप बनाएए बहुत इजी तरीका है यह और बहुत ही सुन्दर भी लगती है और झाल को थैंक्यू